एक अच्छा आयब्रोवज हो ना गूढ लुकिंग के लिए जरूरी है अगर आपके आयब्रोवज पतले है तो आपकी खेस कुछ हद तक डाल लगेगा देखने में बड मार्केट में बहुत सारे इसको से कने के लिए तरीका है जयसे कि आइब्रोह फेंचिल है आइब्रोह पावडर है जिसने हम लोग में बहुत आसानी के आइब्रोह जक्ता आपकी फेस की अपॉर्टेंग ये अगर आपके पास कुछ घड़ेलोटिपस हो में तो तो आप कुछ दिनों से फॉलो कर रही हूं और एक-दो महीने की बाद मेरा रिजो हे कुछ हद तक इंक्रीज हुआ है तो अज मैं चाहती हो ही आप सबसे शेयर करो दो-तिन मैने में अगर आपकी आइब्रोज थोड़ा सा इंक्रीज हो सकते हैं तो अब इसको डेली उसकर सकते क्योंकि इसका कोई साइड़ तो नहीं है अगर आप नए है मेरे चल में अभी तक सबस्क्राइब नहीं के तो सबस्क्राइब मैं चैनल और उसको भी दबाद दीजेगा मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए फ्रेंट से है मेथी जिसको मैं डस्ट बना कर इस तरह से कॉंटेनर में स्टोर करके रख देती हूँ और इसको मैं थोड़ा सा लेकर भीगो कर रख दूंगी कुछ घंटे के बाद ये फूल कर उठ जाएगा पूरे राद भी इसको भीगो कर रख सकते हैं तो मैं इतना सही भीगो कर रख दिया था क्यूंकि आइब्रोज के लिए ज़्यादा तो नहीं लगते हैं और ये जो कॉंटिटी आप देख रहे हैं ये दो तीन दिन आपका आइब्रोज के लिए अच्छे से चल जाएगा तो किस तरह से आप इसको अपले करेंगे आप तो चरह से इतना इतना ही काफी लेकर है अच्छे से आपको मेसेच करना है दिन में एकबैर किजिए अच्छे से इसको समसर्च करके लगा दीजिया कुछ हत्त के सुग गए है और अब मैं इसको वास कर लूँगी जितने देटा के आपके वाइब्रोस में रहता है वह अच्छा है आप अदा घंटे के लिए भी इसको छोड़ सकते हैं तो आप मैं इसको वास कर लिया तो ऐसे आपको डेली करना है और इसके साथ साथ और एक अब को फॉलो करनी है वह रात को सोने से पहले और एक प्रोडक्ट आपको अप्ले करने हैं आपके वाइब्रोस पर अब कीसी भी ब्रैंड के अलवरा जिल ले सकते में ग्रीन लिप्स की अलवरा जिल यूज कर यह जादा नहीं लगते थोड़ा सा ही काफी है और थोड़ा मसच करके लगा लीजिए 100% रिजल्ट आपको मिलेगा अगर आप इसको रेगुलर फॉर्लो करते हो तो क्योंकि इसका कोई साइड एफेक्ट नहीं है और स्कीन चाय के लिए सूटेबल है तो जरूर आप इसको ट्राइब करके देखिए गा और इसके साथ साथ जो आपको क